Hello guys, welcome to SSC Crackers. मेरा नाम Shubham कीर्ति है और मैं CHSL 2016 और CGL 2017 selected candidate हूँ। First of all I would like to thank SSC Crackers for having me at this platform. तो आज का हमारा सेशन है एस्से फॉर्मेट पे, एस्से राइटिंग पे, जो कि हम जानते हैं कि CGL tier 3 हो या CHSL tier 2 हो, इसमें एस्से और लेटर की कितनी अहमियत है। तो इसी सबको देख करके, इसी सबको मद्देनज़र रखते हुए हमने सोचा कि एक छोटा सा एक सेशन इस पे किया जाए। तो दोस्तों, हम लोग आज सीखेंगे कि हाँ, हम लोग ऐसे हम लोग क्या ऐसी छोटी-छोटी चूक हम लोग कर देते हैं जिस कारण से हमारा मार्क्स हैम्पर होता है, हमारे मार्क्स पे असर होता है। तो उन सब चीज़ों के बारे में आज हम जानेंगे। तो सबसे पहली बात कि अ, मैं इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले कुछ एक पॉइंट है जो आपसे मैं क्लियर करना चाहता हूँ। अ, जैसा कि एक छोटा, सभी लोग जानते हैं, सभी लोग इससे वाकिफ़ हैं कि आप अपनी हैंडराइटिंग पे, हैंडराइटिंग स्किल्स पे या फिर हैंडराइटिंग पे आप लोग विशेष रूप से आप लोग ध्यान देंगे। जो कि अगर किसी की भी अगर हैंडराइटिंग अगर नीट एंड क्लीन होती है तो वो एक अलग प्रभाव डालती है सामने वाले पे जो कॉपी चेक कर रहा होता है उसके ऊपर। तो अगर जैसे कि किसी की, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हाँ कंटेंट भी मैटर करता है और साथ ही साथ हैंडराइटिंग भी मैटर करती है, मेरा ये कहना है। दूसरी बात ये कि आप लोग जब भी, भी बुकलेट मिले, आप लोग एग्जामिनेशन हॉल में जब भी बैठे हों, बुकलेट मिले, आप लोग टाइम वेस्ट ना करें। आप लोग ये ना सोचें कि हमें, हमें इंस्ट्रक्शन सभी एग्जाम में जैसा होता है वैसा ही इंस्ट्रक्शन इसमें भी होगा, तो इसके थ्रू मैं पढ़, मैं इंस्ट्रक्शन मैं पढ़ूँ या ना पढ़ूँ इससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ऐसा आप लोग बिल्कुल भी ना सोचें। आप लोग इंस्ट्रक्शन तो पढ़ें ही पढ़ें, क्योंकि आज के, आज के देखने को मिल रहा है, आजकल देखने को मिल रहा है ये जो UFM का जो एक नया चोचला जो शुरू कर दिया है एसएससी ने, जिसमें अभी हाल में ही अभी CHSL वालों वाले स्टूडेंट्स के 4500 के करीब, अ, कैंडिडेट्स के UFM में कंसिडर कर लिए गए हैं, जिसमें 0 मार्क्स अवार्ड किए गए उन लोगों के। तो इन फ्यूचर अगर हमें अगर इन सब चीज़ों से बचना है तो हमें सबसे पहली बात की हमें इंस्ट्रक्शन को बहुत ही अच्छे तरीके से फॉलो करना है। नो मैटर कि आप कितना अच्छा करके आए हो, लेकिन अगर एसएससी के इंस्ट्रक्शन को फॉलो नहीं किया तो उसको UFM माना जाएगा। ठीक है, तो ये सब तो कंट्रोवर्शियल मैटर है, तो इसको हम लोग साइड में रखते हुए हम लोग आज अपने सेशन पे ध्यान देते हैं। तो जैसा कि दोस्त हम लोग जानते हैं कि एस्से हम लोग बचपन से लिखते आ रहे हैं। एस्से बेसिकली होता क्या है? एस्से बेसिकली, अ, किसी भी चीज़ के बारे में हम लोग इंफॉर्मेशन हम लोग कन्वे करते हैं, तो उसके एक लिखने का तरीका होता है किसी भी टॉपिक का।
तो एस्से को बेसिकली तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया है, पहला इंट्रोडक्शन, दूसरा बॉडी और तीसरा कंक्लूजन। तो सबसे पहला हमारा आता है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन दोस्तों होता क्या है, अगर आपसे भी अगर आपका कोई इंट्रोडक्शन अगर पूछता है तो आप उससे अपने बारे में क्या बना बताते हो? आप अपने फीचर्स बताते हो, अपना नाम बताते हो, अपने फैमिली बैकग्राउंड बताते हो, और जो भी अचीवमेंट या फिर हॉबी इंटरेस्ट कुछ भी आपके बारे में जो होती होगी आप उसको वो बताते होगे। तो इंट्रोडक्शन होता है। In the same manner essay में भी इंट्रोडक्शन का कुछ मोर और लेस वही मतलब होता है। बेसिकली वो डेफिनेशन होता है, किसी को आप मतलब डिफाइन कर रहे हो छोटे से वर्ड, छोटे से सेंटेंसेस में। बेसिकली पाँच छः से पाँच छः लाइंस का होता है, आप उससे ज़्यादा अगर लिखते हो तो वो थोड़ा बोरिंग टाइप का हो जाएगा। और उसमें भी है कि आप अगर पाँच छः लाइन से ज़्यादा लिख रहे हो तो यानी कि आप उसके कंटेंट के बारे में और ज़्यादा बताओगे। तो बेसिकली आप अगर सारे पत्ते अगर अभी ही खोल दोगे तो फिर आगे आप क्या बताओगे मेन बॉडी में। तो आप अगर इंट्रोडक्शन लिख रहे हैं तो पाँच छः लाइन से ज़्यादा का मत लिखें, सात आठ भी कर सकते हैं, लेकिन पाँच छः एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट माना जाता है। तो ये क्या होता है कि very brief synopsis of the of the content. तो very brief synopsis of the content क्या होता है कि आप उस कंटेंट के कंटेंट के बारे में बहुत ही छोटी सी जानकारी दे रहे हैं कि आप मेन बॉडी में आप आगे क्या लिखने वाले हो। ये इसमें एक झलकी होती है, एक इसमें एक झांकी होती है कि आप उसमें आगे क्या दिखाने वाले हो सामने वाले को। दूसरी बात ये कि आपको इंट्रोडक्शन ही एक ऐसा माध्यम होता है जो कि सामने वाला आपके इंट्रोडक्शन को पढ़ करके ये समझ ले कि हाँ आगे फिल्म कैसी चलने वाली है। तो यही है एक माध्यम होता है कि आप अपने रीडर को अपने साथ जोड़ करके रखें, है ना। तो इसलिए एकदम प्रिसाइज रहें और टू द पॉइंट बात करें, ठीक है। तो ये रहा हमारा इंट्रोडक्शन। दूसरी चीज़ हमारी आती है बॉडी, ठीक है। तो बॉडी क्या होता है दोस्तों, जैसा कि हम लोग जान रहे हैं, नाम सजेस्ट कर रहा है बॉडी, ये मे, ये मेजर पार्ट होता है हमारे एस्से का, ये मेजर पार्ट होता है। इसी में हम लोग सारे अपने इंफॉर्मेशन, हम लोग जितने भी हमारे पास इंफॉर्मेशन हमने गैदर किए हुए हैं, हम सारे इसमें इंफॉर्मेशन हम लोग कन्वे करते हैं, इसको इसके थ्रू हम लोग सारे इंफॉर्मेशन कन्वे करते हैं। ये main crux of the essay होता है, यानी कि इस पूरे एस्से में आपके पास जो भी जानकारी है उस टॉपिक के बारे में आप उसमें सारे, सारी सारी जानकारियाँ आप इसमें देते हैं। नेक्स्ट ये आता है कि अब बहुत सारे बच्चों के माइंड में ये कन्फ्यूजन होता है कि हम एस्से हम लिखें तो कितने पैराग्राफ में लिखें। एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट, एक स्टैंडर्ड एस्से में हमारा कितना पैराग्राफ हम लोग लिख सकते हैं। तो दोस्तों इसकी आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप एक एक ऐसे आप आप जो लिखते हैं उसमें तो तीन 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 पार्ट में तो हम लोग डिवाइड कर ही देते हैं, इंट्रोडक्शन, बॉडी और कंक्लूजन, तो ये तीन पैराग्राफ तो हो ही गया। लेकिन उसके अलावा भी आपके पास अगर कंटेंट अगर ज़्यादा है, है ना, कंटेंट आपके पास अगर कंटेंट ज़्यादा है, आपके पास पॉइंट्स ज़्यादा हैं लिखने के लिए, आपके पास आइडियाज़ ज़्यादा हैं माइंड में, तो आपका जो बॉडी पार्ट जो है, बॉडी पार्ट मैं बहुत सिर्फ बॉडी पार्ट की बात कर रहा हूँ, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, मैं सिर्फ बॉडी पार्ट की बात कर रहा हूँ, तो आप उस बॉडी पार्ट को दो से तीन पैराग्राफ में भी लिख सकते हैं। तो बेसिकली कहने का ये मतलब है कि आपका एक जो एस्से जो होगा वो चार से पाँच पैराग्राफ में भी आप अगर लिखते हैं इंक्लूडिंग इंट्रोडक्शन एंड कंक्लूजन, तो वो अच्छा माना जाएगा, ठीक है। तीसरी चीज़ पे हम लोग आते हैं कि maintain chronology of the thoughts for organised content, ठीक है। तो क्रोनोलॉजी क्या होती है कि आप, आप अगर कोई भी, जैसे कि आप, मैं एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ कि हम लोग जम्बल्ड वर्ड हम लोग अरेंज करते हैं सेंटेंस बनाने के लिए, या फिर हम लोग आ, कुछ भी हम लोग लिख रहे हैं, अगर उसमें हम लोग कोई भी चीज़ हम लोग आगे पीछे कर देंगे तो वो किसी सामने किसी को जो भी पढ़ेगा उसको वो समझ में नहीं आएगी। तो इसलिए हम लोग को ये कोशिश करनी है कि हम लोग अपने थॉट्स जो भी हम लोग के पास में हैं, हम लोग जो भी हम लोग कॉपी कॉपी पे हम लोग जो भी प्लॉट कर रहे हैं, तो उसमें हमारे माइंड में एक खाका तैयार हो जाना चाहिए कि हमारा जो क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस जो है वो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बिल्कुल होना चाहिए। हमारा जो भी कंटेंट है, हम लोग कुछ भी मतलब जैसे कि जो ऐसा कुछ भी नहीं करना है आपको जो कि जानकारी आपको बाद में देनी है वो आप पहले दे रहे हो, और जो पहले देनी है वो सबसे बाद में दे रहे हो, तो इससे क्या होगा कि सामने वाले के माइंड में क्योस हो जाएगा, तो वो आपकी कॉपी को भी उसी तरह से वो जज करेगा कि वो उसको, उसको कुछ समझ में ही नहीं आएगा और उसका पूरा पूरा इम्पैक्ट आपके मार्क्स पे पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों इस चीज़ से आपको बचना है। नेक्स्ट हमारा आता है do not try to increase complexity, rather use simple and comprehensive language. अच्छा, एक चीज़ मेरे माइंड में, मतलब मैं भी स्टूडेंट रहा हूँ तो मेरे माइंड में भी, मैं भी इन चीज़ों को मैंने भी फेस किया है। स्टूडेंट्स के माइंड में होता क्या है कि वो करते क्या है कि वो, वो, वो सोचते हैं कि मैं ऐसे लिख रहा हूँ तो मैं भारी भारी वर्ड्स का इस्तेमाल करूँ जिनका उन्हें आ, मतलब भी नहीं पता होता है, जो कि उनके उस वर्ड के यूज़ करने से वो उस पूरे सेंटेंस का मीनिंग चेंज होता हो जाता है, वो उस आ, उसका पूरा कॉन्टेक्स्ट चेंज हो जाता है, ठीक है।
तो आपको बिल्कुल ही कॉम्प्रिहेंसिव रखना है, बिल्कुल भी समझ, बिल्कुल ही समझ में आने वाला आपको ऐसे लिखना है। ऐसा कोई रॉकेट साइंस इसमें नहीं है कि आप मतलब कुछ अलग करने, अलग करना है, बिल्कुल करना है, लेकिन अपने आप उसमें थॉट्स दिखाओ ना, आप उसमें थॉट्स दिखाओ। ये भारी भारी वर्ड का आप इस्तेमाल करके आप क्या, क्या, क्या प्रूफ करोगे? कुछ भी नहीं। उससे बस यही होगा कि हाँ, आपको अगर उसका यूज़ करने आता है तो आप बेशक करो, लेकिन अगर आपको, मैं ये मतलब पहले ही आपको वार्न कर रहा हूँ कि आपको अगर उस किसी भी पर्टिकुलर वर्ड का आपको अच्छे से मीनिंग नहीं पता है या फिर आपको ये नहीं पता है कि आपको उसको, उसको किस कॉन्टेक्स्ट में यूज़ करना है, तो उस चीज़ से मैं बस बचने के लिए आपको बोल रहा हूँ। नेक्स्ट हमारा आता है कि अवॉइड रिडंडेंसी। तो रिडंडेंसी क्या होता है? It is a kind of repetition कि आप अगर एक ही थॉट्स आप अगर बार बार उसको यूज़ कर रहे हो, एक ही वर्ड बार बार यूज़ कर रहे हो, तो उससे क्या होगा? उससे होगा यही कि सामने वाले को लगेगा कि आपके पास आप, आप बिल्कुल क्लूलेस हो, आपको उस टॉपिक के बारे में ज़्यादा इन्फो नहीं है। तो इस, ये भी आपको, ये भी आपका, आपके मार्क्स पे इम्पैक्ट डाल सकता है। तो इसलिए मैं ये कहूँगा कि आपके पास थॉट्स पूरे होने चाहिए, जिस कारण से आपको एक ही थॉट्स बार बार रिपीट नहीं करना हो, ठीक है। तो ये रहा हमारा बॉडी पार्ट। नेक्स्ट हम चलते हैं, नेक्स्ट हमारा पार्ट आएगा जो होगा कंक्लूजन पार्ट। तो दोस्तों कंक्लूजन पार्ट जैसा कि नाम सजेस्ट कर रहा है, कंक्लूजन क्या होता है कि आप अपने कोई भी बात को एंड करने पे आप उसको कंक्लूड कर रहे हो, एक उसको सार दे रहे हो। और वो कैसा होना चाहिए, जैसे कि एक मोरल रैपिंग आप उसको प्रोवाइड कर रहे हो कि हाँ, कि आपने बहुत सारे सॉल्यूशन डिस्कस किए हैं, आप उसमें कैस-, कैसे होता है समाज में, कैसा चल रहा है, या फिर कोई स्कीम क्या है, कैसे है, क्यों है, आप ये सब सब बता रहे हो। लेकिन आपने अगर कुछ भी, आपने अगर कुछ भी, अ, प्रॉब्लम बताए हैं तो उसका सॉल्यूशन भी तो आपको बताना होगा ना। ऐसा तो नहीं है कि मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कोई भी अपने, कोई भी अपने थॉट्स से कोई भी सही और कोई भी कम्प्लीटली गलत नहीं होता है, लेकिन एक थॉट होना चाहिए, ठीक है। तो वही आपको conclusion will just mirror the introductory paragraph but the syntax are different. तो ये क्या करता है, जैसे कि आप इंट्रोडक्शन को ये, ये बिल्कुल मिरर आईना दिखाता है, लेकिन इसका सिंटैक्स थोड़ा डिफरेंट होता है हट करके। अब नेक्स्ट हमारा आता है कि rounding up of essay by providing some moral wrapping up up a story. तो जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि आप उसको एक मोरल रैपिंग आपको देना होता है कि मतलब आपके हिसाब से ऐसा होना चाहिए कंक्लूजन। आप उसमें कुछ आइडिया सजेस्ट कर रहे हो कि हाँ इस तरह से आप कीजिए, इस तरह से होना चाहिए। नेक्स्ट हमारा है कि make sure to complete your essay with conclusion, leave no hanging threads. तो दोस्तों हमने कई बार देखा है स्टूडेंट्स के माइंड में क्या चलते रहता है कि वो मतलब टाइम मैनेजमेंट के टाइम मैनेजमेंट वो सही से नहीं कर पाते हैं एग्जामिनेशन हॉल में, जिस कारण से होता क्या है कि वो इंट्रोडक्शन पार्ट तो अच्छे से लिखते हैं, बॉडी पार्ट्स भी अच्छे अच्छे से यही लिखते हैं, लेकिन उनके पास इतना टाइम नहीं बचता है जिस कारण से वो कंक्लूजन पार्ट को वो पूरा कंप्लीट कर सके। तो कंक्लूजन पार्ट कंप्लीट नहीं करने से होता क्या है कि वो आपका ऐसे अधूरा हो जाता है। भले ही आपने कितना भी अच्छा, अच्छा ऐसे लिखा हो, आपने कितने भी अच्छे पॉइंट अच्छे रेज किए हों उसके बॉडी पार्ट में या फिर इंट्रोडक्टरी पार्ट में कुछ भी अच्छा लिखा हो, लेकिन वो कंक्लूजन आपने अगर नहीं लिखा है तो वो आपका पूरा मेहनत पूरा पानी हो जाएगा, ठीक है। इसलिए मैं ये कहूँ, ये इसलिए मैं ये कहूँगा कि आप लोग जब भी घर पे आप लोग प्रैक्टिस करें तो आप लोग इतना टाइम मैनेजमेंट अच्छे से करेंगे जिसमें आप लोग इन तीनों चीज़ों पे अच्छे से ध्यान दें। दोस्तों, इसके अलावा मैं एक और चीज़ सजेस्ट करना चाहूँगा कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनका अपना अपना पॉलिटिकल व्यू होता है कुछ भी, तो मैं ये ऐसा चाहूँगा कि अगर कुछ भी ऐसा आपके पास पॉलिटिकल थॉट्स हैं तो वो अपने तक ही रखें। अभी आपको एग्जामिनेशन हॉल में यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस कारण से ज़रूरी नहीं है कि आप, आप, आप जिस आइडियोलॉजी के हो सामने वाला भी उसी आइडियोलॉजी का हो जो कॉपी चेक कर रहा हो, तो वो आपके आइडियोलॉजी से सहमत हो, ऐसा मैं नहीं मानता हूँ। तो इसलिए हम लोग चाहेंगे कि हम लोग इस चीज़ से हम लोग बचें, ठीक है। तो ये तो हो गई दोस्तों हमा, हमारा मतलब एसे राइटिंग का हमारा फॉर्मेट हुआ। अब दोस्तों तैयारी करें तो कैसे करें, ये हर एक स्टूडेंट के मन में सवाल होता है कि तैयारी करें तो कैसे करें। तो तैयारी हम लोग ऐसे कर सकते हैं कि जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि, कि ग्लोबल इश्यूज़ में क्या मतलब करंट में कुछ भी इश्यूज़ चल रहा है, जैसे इंडिया का इंटरनेशनल रिलेशनशिप अदर कंट्रीज़ के साथ में कैसा है, या फिर ट्रेड रिलेशन कैसा है इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में, या फिर अगर मान लीजिए कि कुछ भी अगर कोई भी ग्लोबल क्राइसिस आया हुआ है या फिर कोई भी ग्लोबल न्यूज़ है तो उस पर उस, उसका इम्पैक्ट इंडिया पे क्या पड़ेगा। तो इन सब चीज़ों के बारे में आप जो करंट अफेयर्स जो आते हैं उन सब चीज़ों को आप पढ़ें। उससे, उससे होगा क्या कि उससे आपका मतलब आपके पास थॉट्स आते जाएंगे, आपके पास थॉट्स की कमी नहीं होगी बिल्कुल भी। तो इस पे आप ग्लोबल इश्यूज़ पे आप दस, कोई भी, कोई भी दस टॉपिक आप तैयार कर लें अपने हिसाब से जो आपको लगे कि हाँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा आता है इन्वायरमेंटल इश्यूज़। इन्वायरमेंटल इश्यूज़ में क्या होगा दोस्त कि इन्वायरमेंटल इश्यूज़ में हमारा जैसे कि ग्लोबल वार्मिंग हो गया, क्लाइमेट चेंज हो गया, आ, उसके अलावा पॉल्यूशन इतना सारा है, एयर पॉल्यूशन, नॉइज़ पॉल्यूशन, ये सब बचपन से हम लोग लिखते आ रहे हैं। बहुत सारा इन्वायरमेंटल इश्यूज़ है। अभी जैसे कि डी डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, कुछ दिन पहले मुंबई में भी आरे फॉरेस्ट के बारे में भी बहुत सारा न्यूज़ आया था, वहाँ से भी आप कुछ आइडियाज़ ले सकते हो, उसका इम्पैक्ट क्या होगा। तो इन सब चीज़ों पे भी आप दस टॉपिक तैयार कर सकते हो। उसके अलावा सोशल इश्यूज़ सोशल इश्यूज़ में भी बहुत सारे आ जाते हैं, जैसे कि आ, हमारा आ जाता है चाइल्ड लेबर आ जाता है, हमारा वुमेन एम्पावरमेंट आ जाता है, डाउरी डाउरी सिस्टम आ जाता है। तो ये सब, इन सब चीज़ों पे आपको सोशल इश्यूज़ हैं कि मतलब आपको पता है कि आपके आसपास में क्या हो रहा है और आपको पता है कि इससे निजात भी कैसे पाना है, सारे आइडियाज़ आपके माइंड में है, बस उसको कॉपी उस, बस उसको कॉपी कॉपी पे प्लॉट करने की ज़रूरत है। तो आप इस पर भी पाँच दस टॉपिक तैयार कर सकते हैं। इसके अलावा टेररिज्म हो गया, साइबर सिक्योरिटी हो गया, इन सब पे भी आप अच्छे से अच्छे खासे आप टॉपिक्स तैयार कर सकते हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट स्कीम्स आ गए आ गए आपके। गवर्नमेंट स्कीम्स से भी बहुत सारे हमारे देखने को मिला है, प्रीवियस एग्जामिनेशंस में बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं, जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। इसके अलावा भी बहुत सारे किसान से भी रिलेटेड आपको बहुत एग्रो रिलेटेड, ऑर्गेनिक फार्मिंग, ये सबसे रिलेटेड भी आप बहुत सारी चीज़ें आप टॉपिक तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों टॉपिक की कमी नहीं है, आप ये मत सोचो कि हाँ आपको जो लिखा हुआ है कोई भी एस्से का बुक लिया और उससे दस टॉपिक, पंद्रह टॉपिक, बीस टॉपिक आप उससे पढ़ा और उस पर कंटेंट तैयार किया हो गया, ऐसा ऐसा आप करने से बचो। आप खुद से टॉपिक बनाओ, खुद से टॉपिक, खुद से सोचो कि हाँ क्या-क्या इम्पोर्टेंट है, क्या-क्या आजकल चल आजकल चलन में क्या-क्या है। तो आप लोग उससे सोचोगे तो आप लोग के थॉट्स भी थोड़ा इवॉल्व होंगे और आप लोग का ओरिएंटेशन सही होगा सोचने का। तो ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो कि मतलब इस तरह से कर रहे होंगे या फिर मतलब आ, कुछ और अच्छा कर रहे होंगे। मैं बस ये बता रहा हूँ आपको कि आप लोग अगर इस तरह से भी आप लोग अगर करते हैं तो it will definitely benefit you, ठीक है। तो बस यही हमारा आज का सेशन था। Thank you so much.